फ्रॉनहॉफर prism के साथ प्रयोग करके यह पता कर रहे थे कि प्रिसीजन लेंसेज के लिए सबसे अच्छा कांच कौन रहेगा। वो यही सोच रहे थे कि prism से बनने वाले spectrum को किस तरह से और भी बेहतर देखा जा सकता है।
फ्रिडरिच, जरा वो थियोडोलाइट तो देना प्लीज।
जिस तरह साउंड वेव्स की लंबाई से यह तय होता है कि उनकी पिच कितनी होगी, उसी तरह Light की वेवलेंथ से तय होता है कि हमें कौन सा रंग दिखाई देगा। मगर prism कैसे सूर्य की रोशनी में छिपे सारे रंगों को फैला देता है। इस वक्त आप physics और एस्ट्रोनॉमी को मिलता हुआ देख रहे हैं, जिससे मेरी अपनी वाली science का जन्म हुआ, एस्ट्रोफिजिक्स का। फ्रॉनहॉफर ने जब इनको देखा तो यही सोचा,
ऐसा क्यों?